MKN Tuber channel में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है bank of Baroda online complaint. तो अगर आप बैंक ऑफ बड़ौदा में अपने complaint को रजिस्टर करना चाहते हैं तो ये काम आप घर बैठे कर सकते हैं। इसके लिए आपको बैंक में जाना कोई भी ज़रूरी नहीं है। तो यहाँ पर हम तो चलिए हम बैंक ऑफ बड़ौदा के ऑफिशियल वेबसाइट पर चलते हैं और देखते हैं इसका एक स्टेप बाय स्टेप ट्यूटोरियल।
यहाँ पर हमने बैंक ऑफ बड़ौदा के ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर दिया है। इसको ओपन कर लिए करने के लिए आप अपने ब्राउज़र में टाइप करें www.bankofbaroda.in। इसका स्पेलिंग को आप थोड़ा नोट डाउन कर लीजिए कर लीजिए क्योंकि देखिए थोड़ा सा इधर उधर हम टाइप कर देते हैं तो गलत टाइप कर देते हैं तो हो सकता है कि आप किसी फेक वेबसाइट पर चले जाएंगे। तो यहाँ पर हम होम पेज को ओपन कर चुके हैं। अब थोड़ा यहाँ पर हम जैसे नीचे स्क्रॉल करते हैं तो देखिए यहाँ पर हमारे सामने ऑप्शंस आ जाता है कस्टमर सर्विस का, इसको हम सेलेक्ट कर लेंगे। अब यहाँ पर नीचे दिया हुआ है ऑप्शन दिया हुआ है देखिए ग्रीवेंस रिड्रेसल, इसको हमें सेलेक्ट कर लेना है। फिर आगे देखिए यहाँ पर Online Complaint Management System का ऑप्शन है, इसको हम यहाँ पर हम क्लिक कर लेंगे। अब हमारे सामने ऑप्शन आ चुका है सबमिट complaint और ट्रैक complaint, शिकायत करना है या शिकायत ट्रैक करना है। तो अगर आपने पहले शिकायत किया हुआ है और अगर आपके पास complaint नंबर है तो आप अपने complaint को ट्रैक कर सकते हैं, और अगर आप अपने complaint को सबमिट करना चाहते हैं तो इसको हम यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। अब हमारे सामने फॉर्म ओपन हो चुका है। इस फॉर्म को फिलअप करके हमें सबमिट कर देना है। तो देखते हैं कि इसको हम फिलअप कैसे करेंगे। तो यहाँ पर आप अपना account नंबर लिखे हैं, उसके बाद देखिए नीचे ऑप्शंस हैं, ऑप्शंस हैं बिजनेस, complaint रिलेटेड टू और डिस्क्रिप्शन। इसको समझना जरूरी है। तो पहला जो ये ऑप्शन है इसको ये तीन इन तीनों को हमें सेलेक्ट करना है, यहाँ पर हमें कुछ टाइप नहीं करना है। तो पहला ऑप्शन जैसे हम सेलेक्ट करेंगे उसी हिसाब से बाकी ये जो दो ऑप्शन है ये चेंज होते रहते हैं। तो ये जो बिजनेस लिखा हुआ है ये एक्चुअली कैटेगरी ऑफ complaint है, किस विषय पर हमारा complaint है, किस किस प्रकार का complaint है वो यहाँ पर हमें सेलेक्ट करना है। उसके बाद जैसे ही हम इसको सेलेक्ट करेंगे बाकी के ऑप्शन शिकायत से संबंधित और विवरण जो है ये इसके हिसाब से ये दोनों चेंज हो जाते हैं। तो देखते हैं कि हमारे पास यहाँ पर क्या क्या ऑप्शंस हैं। ये अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में ये लिस्ट दिया हुआ है। तो ये सबसे टॉप में देखिए दिया हुआ है आधार एनेबल्ड पेमेंट सिस्टम। तो AEPS से जुड़ा अगर आपका प्रॉब्लम है, शिकायत है, तो इसको आप सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके अलावा भी यहाँ पर हमारे सामने बहुत सारे ऑप्शंस हैं। अगर ATM कार्ड ATM कार्ड से जुड़ा प्रॉब्लम है तो ये डेबिट कार्ड का ऑप्शन आप सिलेक्ट कर सकते हैं। इस तरह के बहुत सारे ऑप्शंस हैं। तो आपका जिस प्रकार का भी complaint है आपको उसी हिसाब से इसको सेलेक्ट करना होगा। तो हम यहाँ पर आधार एनेबल्ड पेमेंट सिस्टम का एग्जाम्पल ले लेते हैं, इसको सेलेक्ट करके देखते हैं कि आगे फिर क्या होता है। तो उसके बाद यहाँ पर हमें ये complaint रिलेटेड टू, इस पर जाकर हम देखते हैं कि यहाँ पर हमें क्या क्या ऑप्शन मिल जाते हैं।
देखिए ये ऑप्शंस अभी जो हम आप देख रहे हैं ये आधार एनेबल्ड पेमेंट सिस्टम से जुड़े हुए हैं। तो AEPS से जुड़े आपके काफ़ी सारे कमेंट्स मुझे मिले हैं। कभी कभी आपका AEPS failed transaction हो जाता है, तो इस तरह के परेशानी के लिए देखिए यहाँ पर ऑप्शंस दिए हुए हैं। यहाँ पर देखिए कई सारे ऑप्शंस हैं, जैसे कि cash withdrawal at BOB BC point, cash withdrawal at other other BC points. तो इसको हम सेलेक्ट करके देख लेते हैं। अब आगे देखिए विवरण में क्या क्या ऑप्शन है हमारे पास, इसको भी एक बार देख लेते हैं। अकाउंट देखिए कई सारे ऑप्शंस हैं, इसमें से एक एक कॉमन प्रॉब्लम ये आता है कि account debited BC account not credited, इसको हम सेलेक्ट करके देख लेते हैं। अब देखिए जैसे ही हमने इसको सेलेक्ट किया तो ये जो transaction date, transaction amount, reference number, other bank name, BC account number, ये सब ऑप्शंस अपने आप आ चुके हैं। तो जिस हिसाब से हमारा complaint होगा, कैटेगरी होगा, उसी हिसाब से बाकी ये जो नीचे ऑप्शन है वो बन जाएंगे। और यहाँ पर जिसमें स्टार मार्क लगा हुआ है ये सब ऑप्शन यहाँ पे मैंडेटरी है, इसको हमें फिलअप करना ही करना है, नहीं तो हमारा complaint सबमिट नहीं होगा। तो यहाँ पे आप डिटेल्स इसको फिलअप कर सकते हैं। अगर आपको कोई दिक्कत हो रहा है डिटेल्स फिलअप करने में या फिर ऑप्शन यहाँ पर सिलेक्ट करने में आपको कोई कंफ्यूजन हो रहा है तो नीचे आप कमेंट्स में बता सकते हैं, मैं प्रयास करूंगा आपके कमेंट्स का रिप्लाई करने के लिए। उसके बाद देखिए ब्रीफ डिस्क्रिप्शन ऑफ complaint, तो complaint की जानकारी, विवरण जो है शिकायत का संक्षिप्त विवरण यहाँ पर आप देख सकते हैं। एक हज़ार कैरेक्टर्स के अंदर आपका जो विवरण होना चाहिए। और साथ ही साथ यहाँ पर एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन यह है कि कोई फाइल अगर है तो इसको आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। सपोर्टेड फाइल का लिस्ट यहाँ पर देखिए दिया हुआ है, तो इमेज फाइल और पीडीएफ फाइल यहाँ पर सपोर्टेड है, उसका साइज 500 केबी के अंदर होना चाहिए। तो अगर आपके पास कोई रिसिप्ट है, कोई स्लिप है, कोई स्क्रीनशॉट है तो इसको आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो और complaint जो है जल्दी से जल्दी सॉल्व हो सके। फिर नीचे दिया हुआ है अबाउट you, यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, उसके बाद कैप्चा एंटर करके आप इसको सबमिट कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपने complaint को बैंक ऑफ बड़ौदा में घर बैठे अपने complaint को रजिस्टर करा सकते हैं।
तो समय समय पर बैंक जो है अपने ऑनलाइन complaint सिस्टम जो है उसमें बदलाव करते रहते हैं। तो ये वीडियो हमने मई 2020 में बनाया हुआ है। अगर आपको कोई ऑप्शन यहाँ पे नहीं मिल रहा है या फिर कुछ चेंजेस आपको यहाँ पर फील हो रहे हैं, कुछ ऑप्शंस नहीं मिल पा रहे हैं, तो नीचे आप कमेंट्स में बताइए, मैं, मैं प्रयास करूंगा कि आपके कमेंट्स का रिप्लाई कर सकूं और एक अपडेटेड वीडियो भी हम बनाने का प्रयास करेंगे। तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दीजिए। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद, नमस्कार।